हेलो आज है 23 मार्च और आज इस पूडियो में हम बात करने जा रहे हैं आटो मोबिल सेक्टर के पांच शेर के बारे में यह वो शेर्स है जिसके उपर काफी जादा ट्रेडिंग हो रही है लोग काफी जादा खरीदारी और बेचने का काम कर रहे हैं इस शेर्स में और बहु और क्या सिचुवेशन ने हाल फिलाल मीम की तो वीडियो को शुरू कर उससे पहले अगर आप नमीजा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज अभी इसको सब्सक्राइब कर दीजे क्योंकि आगे भी बहुत सारी वीडियोस है जो आपको काफी जादा हेल्फ करे ही है आप खुद देख सकते हैं कि अगर मैं पिछले एक हफते काही अगर डेटा आपको प्रेजेंट करके दिखाओं तो पिछले एक हफते में अशोक लेलेंड का जो शेर है वो कहां से गिलता हुआ नीचे आया है आप खुद देखिए 65-66 रुपीज से ये शेर गिलता हुआ है ये और ये हालत बहुत ही जादा टैंस है और ये इसका रीजन भी है कि अशोक लेलेंड ने अनौंसमेंट कर दी कि उनकी जो फाइनांस कंपनी है हिंदुजा लेलेंड फाइनांस में तो ये उसमें 1200 करोड रुपे का निवेश करेंगे अब मांकेट ने इसको काफ पाइश कर रहे हैं और दूसरी बात ये थी कि किसी को फाइदा हो नहीं रहा है अशोक लेलेंड ने खुद नीचे जा रहा है खुद कंपनी के पास उतना जादा पैसा नहीं है कि वह सिचुवेशन को रन कर पाए क्योंकि शेर्स में ये होता है कि वह कंपनी और मैनेजमें के पास at least खुद को चलाने के लिए बहुत ज़्यादा पैसा होना ज़रूरी है और अशोक लेलेंड के पास नो डाट अशोक लेलेंड कंपनी को चलाने के लिए पैसा है लेकिन ये अलग से पैसा अलोकेट कर रहे हैं दूसरी कंपनी के लिए तो कहां से निवेश आएगा उसको दिक्कत थी उसको लेकर काफि जादा question थी और काफी लोगों ने इसका विरूद भी किया काफी लोगों ने इसको बताया कि वह यह decision जो है वो काफी जादा गलत है लेकिन उसके बाद अशोक लेलन ने इसका जो बारा सुक्रोड करोर का यह लोग जो निवेश करने वाल है आप देखिए टेक्निकल रेटिंग अभी भी उतनी अच्छी नहीं है शेयर्ट में पी की बात करेंगे तो ग्यारा का पी है जबकि इंडर्श्री भी 13 के आसपास का है 28 की बुक वैल्यू है प्राइस टू बॉक वैल्यू है प्राइस टू बॉक वैल्यू 1.26 से 310 परसन द क्रॉफिट हुआ था देसंबर क्वाटर में तक्रीबन 40 करोड का प्रॉफिट हुआ था सप्टेंबर क्वाटर में और अच्छे इसलिए नहीं क्योंकि इससे पहले कंपनी साड़े छे सो से चार सो करोड का मुनाफ़क कमा चुकी है तो इसलिए वो अच्छी चीज इनके लिए नहीं थी और आटो मोबिल सेक्टर की जो मंदी है उसने इनको तोड के रख दिया है करजा इनको उपर है तकरीबन 400 करोड के आसपास का करजा भी इनको उपर देखने को मिल रहा है और दूसरा शेर है मदरसं सूमी वो भी आज आप देखिए 15% की गिरावट लेके बैठ है 56 रुपीज किसी ने सोचा नहीं होगा कि मदरसं सूमी का शेर 56 रुपीज के उपर भी ट्रेड कर सकता है पिछले एक महिने में ही इतनी बड़ी गिरावट हमें देखने को मिल आप कुछ देखिए एक सो बीस रुपे के आसपास ये शेर ट्रेड हुआ करता था और एक ही महिने में ये शेर 50 रुपे के आसपास पहुँच चुका है एक ही महिने में 50 रुपय के आसपास ये शेयर पहुँच चुका है तो नो डाउट काफी बड़ी गिरावट इसमें भी देखने को मिल टेक्निकल डुटिंग अभी भी इनके अच्छे नहीं है 24 के राउंड का पी है जबकि इंडर्शिपी 28 के आसपास देखने को मिला है 150 परसंट का डिविटन दे रहे हैं मतरब देट रुपय पॉर्टिंग आपको मिल रहा है 68 परसंट लोग यहां पर खरीद़ारी की साला दे रहे हैं नेट प्रॉफिट्स आप देखेंगे तो अच्छे हैं इनके आप देखें स्टेबल है हम यह कैसे पर इस्टेबल है गिरावट नहीं है स्टेबल नतीजे हैं और हाल फिलाल में दिक्त यह है कि देखो यह लोग जो एक्सपोर्ट करते हैं चाइना में और उसकी जगा तो वहां करोना के चलते इनका जो बिजनस है वो अफेक्ट हुआ है और इंडिया में भी इनका बिजनस बहुत ज़्यादा अफेक्ट हो चुका है उतनी ज़्यादा करजा इनके उपर नहीं है बैनेशीट में सिर्फ 1100 करोर के आसपार सा करजा है और वो उतना बड़ा करजा बिलकुल भी नहीं है यहाँ पर आप खुद देख सकते हैं कि शेर होल्डिंग प्रमोटर की जो होल्डिंग है वो कॉंस्टन है मार्च का डेटा भी आ चुका है प्रमोटर की होल्डिंग कॉंस्टन है प्रमोटर ने शेर ना खरीदे है ना बेचे है हालागि थोड़ी सी होल्डिंग गिरवी ज कॉंस्टन है mutual fund के भी होड़ी हम कॉंस्टन कह सकते हैं तो overall काफी बहतर है strong share है लेकिन हाल पिलालन आटमोबिल की जो मंदी है तो कि देखे production बंद हो चुका है ठीक है प्लांट shut down करने पड़ रहे है कोरोना की वज़े से एक और शेयर है मारूती सुदूकी बहुत ही बड़ा दिक्कत शेयर है आप देखिए 16-17% की एक ही दिन में गिरावट है चार हजार दो सो रुपे पर आ चुका है पिशले एक महिने में अब खुद देखेंगे कि देखिए शेयर कितने बड़े लेवल के उपर ट्रेट कर रहा है तो तीन महिने में जो इसका लेवल है वो और ज़्यादा हाई था 7500 रुपे के आसपास के लेवल के उपर ट्रेट कर रहा है तो काफी बड़ी गिरावट इसमें भी देखने को मिली है यहाँ पर 94% लोग खरीददारी की सला दे रहे हैं 5% लोग यहाँ पर बेचने की सला दे रहे हैं एक परसंट लोग यहाँ पर होल्ड करने की सला दे रहे हैं और यहाँ पर अगर हम बात करने जाए तो नेट प्रॉफिट भी आप खुछ देखे कंपनी के कॉंस्टन है भाईया इंक्रीज भी हो रहा है लेकिन कॉंस्टन भी है पंद्रा सुसे सोला सो करोड के नेट प्रॉफिट यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं काफी बढ़िया है और कर्जा बिलकुल भी नहीं है जबकि पंद्रा सुसे सुला सो करोड तो भाईय यह लोग एक क्वार्टर में कमा लेते तो कर्जा कोई उतना जादा है ही नहीं इनके उपर और प्रमोटर की जो होल्डिंग आप देखें गी तो कॉंस्टन देखने को म ही है तो दिक्कत शैर है बढ़िया शैर है अच्छे प्राइस के उपर भी ट्रेट करा है नीचे भी आ चुका है इगी चौथा शैर है महिंद्रा एं महिंद्रा डेफिनिट्ली काफी बड़ा शैर है यह आज 9% की गिरावट इसमें देखने को मिली है अगर हम बात करेंगे बढ़िया तो एक महिने में यह शैर भी देखे 550 रुपए के आसपास से टूपता हुआ नीचे आया है और अभी अवेलेबल है 300 रुपए से भी कम प्राइस के उपर अवेलेबल है तो इसमें भी बहुत बड़ी गिरावट है और यह अगर आप देखने की कोशिश करेंगे तो इसमें यह जो गिरावट है यह भी काफी बड़ी है इनके भी जो प्रॉफिट से हाला कि काफी बहतर गुआ करते थे लेकिन दिसम्बर की जो प्रॉफिट है वो उतने अच्छे नहीं आए थे अगर हम बात करने जाए इनके भी शैर होल्डिंग की तो देखेंगे प्र को 84% की ही होल्डिंग गिर भी है एफाइल्स की होल्डिंग डेफिनेटल यहां पर थोड़ी थोड़ी गिरती हुई दिखाए जरे 33 से 31 पक पहुँच चुगी है इंशॉरंस कंपनी होल्डिंग यहां पर बढ़ा रहे हैं और मूच्छ पंड भी अपनी होल्डिंग कंटिन इन्योर्स तरीके से यहां पर इंक्रीज कर रहे हैं दिखत शेर है बढ़िया शेर है लेकिन आटमोबिल सेर्टर की यह जो मंदी है यह अभी से नहीं पिछले दो साल से चल रही है और उसके बाद है टाटा मोटर्स देखें बहुत निचले लेवल पर आ चुका है काफी ज पर आधे से भी कम प्राइस के ऊपर अवेलेबल है रीजन यह है कि टाटा मोटर्स को जो खामियाद चुकाना पड़ा है वो जेलार की वज़े से भी है तो जैगुआर का सबसे बड़ा जो मार्केट है वो यूरोपियन कंट्रीज है और चाइना है चाइना में कोरोना बुरी तरीके से पैल चुका है यह है कि इनके जो प्लांस है उनको शटडाउन करना पड़ रहा है और इंडिया में भी हलाकि यह दीरे दीरे आ रहा है तो मार्केट जो है वो आने वाले दिनको अज्यूम करके चलता है कि बहिया आने वाले दिनों में इंडिया में भी यह situation हो सकती है तो इसलिए automobil sector की मंदी है क्योंकि देखिए plants इनके बंद पड़े हैं क्योंकि definitely लोगों के safety का भी इनको ख्याल रखना पड़ता है तो plants इनके बंद पड़े है production बंद पड़ा है और companies भी बंद पड़े हैं decrease हो नहीं रही है क्योंकि सब लोग अपने घर में कैद हैं कोई घर से जा नहीं रहा है decrease भी नहीं हो रही है Automobil sector में अभी हाल लग में तो वह सबसे बड़ा reason है कि यह हालत हो रही है यह पांच ऐसे share से जिसकोर आपको नजर रखनी चाहिए अच्छे share से बहतर share से definitely आने वाले दिनों में यह shares bound back कर लेंगे लेकिन अगर आपने खर अगर मैं अभी भी कहरा हूँ अभी भी खरीदने का मौका नहीं आया है अभी भी खरीदने का मौका नहीं आया है कोरोना की जो situation है वो आने वाले दिनों में और बढ़ सकती है तो मैं यही कहूँगा कि देखो यार अभी इसमें खरीदारी ना करे तो बहतर होगा share में और गिरावट आ सकती है याद रखे अगर एक दिन अगर share उपर दोड़ेगा तो बाकी के तीन दिन ये नीचे भी टूट जाएगा तो मैं यही कहूँगा कि जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करे खरीदारी के लिए लेकिन हाँ नजर जरूर रखे इन shares के उपर definitely खरीदारी के बढ़िया मौके यहाँ पर आपको जरूर मिलेंगे अगर आप रिटेन नीवेशक है तो वेट करें अगर आप बड़ा पोर्टफोलियो मैनेज करते हैं तो आप ऐसे shares में छोटी छोटी quantity लगा सकते हैं जैसे कि मदर संथ तुमी है जैसे कि अशोक लेलेंड है जैसे कि मारुजी सुजू की है ऐसे shares में आप छोटी quantity लगा सकते हैं ना कि कोई बड़ी quantity सिर्फ छोटी quantity और जिससे आपको उतना जादा फड़क भी ना पड़े और क्योंकि यह पैसा है तो बचाके रखे डेफिनिटली मार्केट में आपको बहुत जरूर्ष पढ़ने वाली है आने वाले दिनों में तो यह 5 shares है जो मैंने चून यह जो मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में यह double हो सकते हैं लेकिन वक्त लगेगा ठीक है वक्त लगेगा जब दिक्कत खतम होगी कोरोना वाली तब यह share आपको अच्छे कासे प्राइस के उपर ट्रेट करते हैं वह भी दिखाए दे सकते हैं लेकिन अगेन कह रहा हूँ खरीबारी का मौका अभी भी नहीं आया है तो वीडियो को य झाल